ओलिम्पिक्स चैंपियान नीरज चोपडा ने जावरेंट्रों में वर्ल्ड चैंपियंशिप जीत ली है हंगरी के बुड़ापेस्ट ने नीरज ने 88.17 मीटर के थ्रों के साथ वर्ल्ड चैंपियंशिप पर कबजा किया और इतिहास रच दिया प्रधान मंत्री नरिंड मोधी की तरफ से उन्हें बधाई दी गई है नीरज चैंपियंशिप में उन्होंने ये गोल्ड जीता है देश के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है कि हमारा वर्ल्ड चैंपियंशिप में गोल्ड मैटल आया है और नीरज चोपड़ा के वर्ल्ड अथलेटिक्स चैंपियंशिप में गोल्ड मेडल जीतने पर केंद्री मंत्री अनुराग ठाकुन ने उन्हें बढ़ाई दी अनुराग ठाकुन ने सोचल मीडिया प्लेट्रॉम एक्स पर लिखा कि नीरज चोपड़ा ने एक बार फिर से कर दिखाया गोल्ड मेडल के लिए 88.17 मीटर दूर भाला फेका भारतिय अथलेटिक्स के गोल्डिन बॉई ने बुरपेस्ट में विश्व अथलेटिक्स चैंपियनशिप में पुरुशों की भाला फेक प्रतियोगता में जीत हासल की इसके साथ नीरज चोपडा वर्ल्ड अथलेटिक्स चांपियन्शिप में स्वन पदक जीतने वाले भारतिय अथलीट बन गए पूरे देश को आपकी उपलब्धियों पर गर्भ है और ये क्षण भारतिय खेल एतिहास में हमेशा याद रखा जाएगा केंद्री मंत्री अन्राग चाकुड ने नीरज चोपडा की वर्ल्ड अथलेटिक्स चांपियन्शिप में गोल्ड मैडल जीतने पर और क्या कुछ का आए वो भी आपको सिन्वाद है गोल्डन बॉइ ऑफ अथलेटिक्स नीरज चोपडा ने एक पर फिर भारत का नाम रोशन किया है गोल्ड मैडल वर्ल चैंपियन्शिप जीतकर भारत का नाम सुनेरी अक्षरों में लिखा है और सबसे बड़ी बात यह है कि पहले एशियन गेम्स, कॉमन वेल्फ गेम्स, एशियन चैंपियन्शिप अंडर 20 टाइटल और टोक्यो ओलंबिक्स जीतने के बाद अब नीरज चोपडा ने वोल्ड चैंपियन्शिप जीतने का भी किरतिमान स्थापित किया बहुत बहुत बदाई बहुत शिपकाम नहीं है और अगर नो जिले कि